अच्छी बिजली, अच्छी पानी केवल दिल्ली और पंजाब को नहीं चाहिए। अच्छी शिक्षा और अच्छे अस्पताल केवल दिल्ली और पंजाब को नहीं चाहिए, ये सारे देश की नेसेसिटी है।
aam admi party की पंजाब में ऐतिहासिक जीत पर बाइक रैली निकाली जा रही है। हमारे साथ हैं यहाँ के स्थानीय विधायक भाई नरेश बालियान जी, आइए उनसे जानते हैं इस बारे में। नरेश जी, जैसा पंजाब में ऐतिहासिक जीत हुई है और आपने इसकी भविष्यवाणी आज से चार पाँच दिन पहले मंच पे की थी कि आपने कहा अस्सी से ऊपर सीटें आ रही हैं, हो सकता है सौ के आसपास पहुंच जाए, तो आपकी भविष्यवाणी पूरी हुई है, बानवे सीटें आई हैं, क्या कहना चाहोगे?
देखिए, भविष्यवाणी नहीं थी, ये aam admi party की जो तैयारी हम लोगों ने पिछले पाँच साल में की थी, ये उसका रिजल्ट है। और कोई भी काम अगर आप मेहनत से सही तरीके से आप करते हो तो हंड्रेड परसेंट उसके अंदर कामयाबी मिलती है। तो मैंने चुनाव से एक हफ्ता पहले मैंने कहा था कि अस्सी प्लस सीटें हम लोग जीतेंगे और बानवे सीटें आई हैं। सारे कार्यकर्ताओं में जोश है, उसी को लेके आज हम लोगों ने एक बाइक रैली निकाली है और शायद पूरी दिल्ली के अंदर ये रैली निकल रही है। तो uttam nagar विधानसभा में मैं कह सकता हूँ पूरी दिल्ली की सबसे बड़ी ऐतिहासिक बाइक रैली है पंजाब की जीत की खुशी में। मैं देशराज जी को भी बहुत बहुत बधाई देता हूं कि वार्ड नंबर उनतीस से हम लोगों ने शुरुआत की है और ये अपने पांचों वार्डों में रैली जाएगी। और aam admi party के कार्यकर्ताओं में जो जोश है, ज़बरदस्त जोश है पंजाब के चुनाव को लेकर। दिल्ली नगर निगम का भी चुनाव अभी होने वाला था, लेकिन बीजेपी ने पंजाब का रिजल्ट देख के उस चुनाव को पोस्टपोन्ड कर दिया। और लेकिन कब तक पोस्टपोन्ड करेंगे? मैं कह रहा हूँ ढाई सौ सीटें aam admi party जीत रही है। जितना ये पोस्टपोन्ड करते जाएंगे उतनी सीटें डे बाई डे बढ़ती जाएंगी। और आप देख लेना, आज फिर कह रहा हूं मैं आपसे, aam admi party बहुत बड़ा बहुमत निगम के अंदर लेके आएगी। उसी से बीजेपी डरी हुई है और चुनाव नहीं करवा रही है। लोकतंत्र के अंदर अगर किसी सरकारी संस्था को या चुनाव आयोग जैसे संस्था पर दबाव डालकर वो चुनाव को पोस्टपोन तो करवा सकते, लेकिन रोक नहीं सकते। जिस दिन भी चुनाव होगा, रिजल्ट पंजाब से भी ज़्यादा बेटर दिल्ली के अंदर नगर निगम के अंदर आएगा।
पंजाब की जीत ऐतिहासिक इसलिए भी हो जाती है कि जो पंजाब के नेता हारे हैं, जिनके बिना पंजाब की राजनीति नहीं होती थी, वो एक एक करके धराशायी हो गए हैं और आम कार्यकर्ता से हारे हैं।
देखिए, aam admi party ने तो रिकॉर्ड बनाया है दिल्ली में। जब अरविंद जी शीला जी के सामने चुनाव लड़ रहे थे, लोगों ने कहा कि सुसाइड कर रहे हैं, पॉलिटिकली सुसाइड हो जाएगा। अरविंद जी ने एक बार नहीं दो बार शीला जी को हराया। उसके बाद जितने भी दिल्ली के अंदर मंत्री थे सबकी जमानत जब्त हो गई, बस्ता बंद हो गया, कांग्रेस का जीरो है। उसी तरीके से पंजाब के अंदर अकाली और कांग्रेस जीरो कर दी है। और एक बात और कह रहा हूं आपसे, जिस जिस स्टेट में aam admi party की सरकार आती जाएगी वहां कभी दोबारा से कांग्रेस और बीजेपी रिपीट नहीं कर पाएगी। aam admi party इसलिए इसलिए प्रचंड बहुमत से जीतेगी, जीत रही है कि क्योंकि जो पब्लिक की नेसेसिटी है उस नेसेसिटी, कोई आपको देखिए, कोई हिंदू मुसलमान की बात करता है, कोई जात की जाति की बात करता है, कोई ये नहीं कहता कि हम स्कूल ठीक करेंगे, हम हॉस्पिटल ठीक करेंगे, हम अच्छी बिजली देंगे, अच्छा पानी देंगे, कोई नहीं कहता। सिर्फ aam admi party कह रही है और उसी का रिजल्ट है कि इतना बड़ा बहुमत हम लोगों को पंजाब में मिला है, नगर निगम के अंदर मिलेगा।
नहीं, जैसे पंजाब की ये जो जीत है, पहले कहा जाता था आम आदमी aam admi party के बाद कांग्रेस का वोट बैंक आ गया, अब तो ऐसा लग रहा है वहाँ तो बीजेपी का भी वोट बैंक इधर आ
सब कुछ आ गया, आप देखते जाना। अभी पंजाब आया है, इसके बाद हरियाणा, राजस्थान और गुजरात है, हिमाचल है, इन देखना आपकी सारी स्टेटों में aam admi party की सरकार बन रही है।
गया। जैसे कि केजरीवाल जी ने भी कहा केजरीवाल जी ने भी कहा था, उन्होंने कहा ये लोकतंत्र की हत्या की है इन्होंने जो एमसीडी के चुनाव रोके हैं, तो क्या aam admi party अपने कैंडिडेट पहले उतारेगी ताकि जनता में जाके वो अपनी बात रख सके?
देखिए, सारे जितने भी ये लोग कार्यकर्ता हैं, कैंडिडेट इन्हें इन्हें में से कोई होगा, और हंड्रेड परसेंट जितना डिले बीजेपी करेगी चुनाव का, उतनी सीटें डे बाय डे बढ़ती जा रही हैं। और aam admi party पूर्ण बहुमत के साथ निगम के अंदर आई है और अभी और स्टेटों की बारी है। aam admi party देश, सारा देश aam admi party की तरफ देख रहा है, ये अच्छे लोग हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये अच्छी बिजली, अच्छी पानी केवल दिल्ली और पंजाब को नहीं चाहिए, अच्छी शिक्षा और अच्छे अस्पताल केवल दिल्ली और पंजाब को नहीं चाहिए, ये सारे देश की नेसेसिटी है।
जैसे aam admi party की पंजाब में ऐतिहासिक जीत हुई है, उसमें aam admi party के हर कार्यकर्ता में खुशी की लहर है। आप इस मौके पे क्या कहना चाहते
बिल्कुल खुशी की लहर है। और दिल्ली के अंदर भी जो पंजाब में हाल हुआ है वो दिल्ली के अंदर भी हम नगर निगम के अंदर जीत के आ रहे हैं, लड़ेंगे और जीतेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज हम पंजाब में आए, आने वाले टाइम में पूरे देश के अंदर हम फैलेंगे।
पंजाब की जीत से आप यहाँ पे खुशी मना रहे हैं, आप क्या कहना चाहते हैं?
हम यही कहना चाहेंगे कि पंजाब की जीत से सभी पार्टियों को ये तो पता चल ही गया है कि जीत किसकी होने वाली है दिल्ली में भी, और जिस तरह से पंजाब में जीत हुई है उससे भी बढ़ के दिल्ली में जीत होएगी। अब aam admi party आएगी, केजरीवाल जी की सरकार बनेगी और एमसीडी में भी भागेगी जनता, दौड़ेगी, इसी तरह से वोट देगी, पति झाड़ू लगा देगी, बिल्कुल भाजपा सरकार कांग्रेस सब पे बढ़ के झाड़ू लगेगी जीत के।
भाई देशराज राघव जीतेंगे।
हाँ जी, आप क्या कहना चाहते हैं?
aam admi party की सरकार ही आएगी दिल्ली में।
हैं? जैसे कि पंजाब में aam admi party की ऐतिहासिक जीत हुई है, बड़े बड़े धुरंधर ढह गए जिनके बिना पंजाब की राजनीति नहीं चलती थी, राजा से लेके रंक तक सब बराबर हो गए। aam admi party के कार्यकर्ता ने उनको हराया। आप क्या कहना चाहोगे जीत की खुशी?
ये केवल किसी एक पार्टी ने किसी पार्टी को नहीं हराया है, ये एक जो विचारधारा अरविंद केजरीवाल जी नई विचारधारा लेकर इस देश के अंदर आए हैं, वो जन जन के दिलों में आज उतर चुके हैं। उसी का नतीजा कि जहां पर वो चुनाव लड़ते हैं, देखिए चुनाव सब पूरे देश में लड़ना पड़ता है, पर जहां वो मन बना लेते हैं कि इसको जीतना है, उस जीत को प्रचंड बनाकर ही मानते हैं।
एक चीज़ उन्होंने सबसे पहले आज तक पे बोली थी कि चरणजीत सिंह चन्नी दोनों जगह से हार रहे हैं और अकाली दल के पांचों के पांचों हार रहे हैं, और वही हुआ।
देखिए
ये कैलकुलेशन कैसे?
देखिए ये विश्वास है और उनका विश्वास जनता के ऊपर है।
जनता का मन बना हुआ था और अरविंद केजरीवाल की विचारधारा जो है उससे सभी लोग सहमत थे, क्योंकि उन्होंने केवल देखा है इसको चीज़ को, केवल केवल चुनावी भाषण उन्होंने नहीं किए, जो उन्होंने कहा वो करके दिखाया है और जनता ने उसको परखा है। बाकायदा लोग पंजाब से दिल्ली फ़ोन करते थे कि ये जो बोल रहे हैं कि झूठ तो नहीं बोल रहे हैं, पर जब उनके रिश्तेदार, उनके संबंधी, उनके दोस्त जब कहते थे कि नहीं जो कह रहे हैं उन्होंने यहाँ दिल्ली के अंदर करके दिखाया है, उसी का नतीजा था कि पंजाब में हमने क्लीन स्वीप कर दिया है।
aam admi party जब से पंजाब में चुनाव जीती है, यहाँ एकदम से election कमीशन ने पलट वो किया है और एकदम से उसको डिले करने की कोशिश की है। केजरीवाल जी ने भी अपने उसमें कहा था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि ये लोकतंत्र की हत्या का हो रही है और कुछ नहीं हो रहा। इससे कोई फर्क पड़ेगा आम आदमी?
देखिए, मैं आपको बताऊं, चुनाव जो दिल्ली के अंदर होने वाले थे और भाजपा ने उस चुनाव को जो टाला है, उनको ये बात निश्चित तौर पर पता है कि दिल्ली के अंदर आज चुनाव करा लें, और मैं दावा करता हूं ये छः महीने टालें, एक साल टालें, जिस दिन भी दिल्ली के अंदर चुनाव होंगे aam admi party बिल्कुल पूरी भारी बहुमत से जीतकर दिल्ली में आ रही है। और दूसरा उसके बाद बताना चाहूँगा, ये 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 केवल उनको दिल्ली का डर नहीं है, उनको डर है असली गुजरात का कि अगर हम दिल्ली में हार गए तो गुजरात हमारे हाथ से चला जाएगा। और आप देख लेना, ये चुनाव अगर करवाएंगे तो गुजरात के चुनाव के बाद करवाएंगे, ये मैं निश्चित तौर पर कह सकता हूँ। उनके अंदर भय है।